Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 1 जून 2021। हमारे दो चैनल्स हैं Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि किस बॉलीवुड अभिनेता को वन्य जीवों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण यानी सीएमएस राजदूत के रूप से हटा दिया गया है, तो इसका सही जवाब था रणदीप हुड्डा। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि संयुक्त राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय शांति सैनिक दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका सही जवाब था 29 मई। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है, तो इसका सही जवाब option number B Kuldeep Singh. तो सीआरपीएफ के प्रमुख कुलदीप सिंह को वाईसी मोदी की जगह लेने के लिए राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, जो 31 मई को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। असम मेघालय कैडर के 1984 बैच के आईपीएस अधिकारी मोदी को सितंबर 2017 में संघीय आतंकवाद विरोधी जांच एजेंसी यानी federal anti terror probe agency का प्रमुख नियुक्त किया गया था। कुलदीप सिंह महानिदेशक केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ डीजी एनआईए के पद का अतिरिक्त कार्यभार संभालेंगे जब तक कि नए उत्तराधिकारी की नियुक्ति नहीं हो जाती है या अगले आदेश तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दुबई में आयोजित एशियाई एलीट बॉक्सिंग चैंपियनशिप में किस भारतीय महिला मुक्केबाज ने स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका सही जवाब option number B Pooja Rani. तो दुबई में आयोजित एशियाई एलीट बॉक्सिंग चैंपियनशिप में चैंपियन पूजा रानी 75 किलोग्राम स्वर्ण पदक जीतने वाली एकमात्र भारतीय महिला मुक्केबाज बनी है। हालांकि 6 बार के विश्व चैंपियन मैरी कॉम 51 किलोग्राम और टूर्नामेंट में पदार्पण करने वाली लालबुत्साई 64 किलोग्राम और अनुपमा 81 प्लस किलोग्राम दूसरे स्थान पर रहे। यह तस्वीर में देख लीजिए पूजा रानी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन आईबीएफ का नाम बदलकर इंडियन ब्रॉडकास्टिंग और डैश फाउंडेशन कर दिया गया है, तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए डिजिटल। तो ब्रॉडकास्टर्स के शीर्ष निकाय इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन आईबीएफ का नाम बदलकर Indian broadcasting and digital foundation किया गया है। आईबीडीएफ डिजिटल मीडिया से संबंधित सभी मामलों को संभालने के लिए एक नई पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी यानी होली ओन्ड सब्सिडरी बनाने की प्रक्रिया में है।
25 फरवरी 2021 को भारत सरकार द्वारा अधिसूचित सूचना प्रौद्योगिकी डिजिटल मीडिया आचार संहिता नियम 2021 यानी information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rule 2021 के अनुसार आईडीबीएफ एक स्वयं नियामक निकाय भी बनाएगा। यहाँ पर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन को भारत में टेलीविजन प्रसारकों का एक एकीकृत प्रतिनिधि निकाय के रूप में भी जाना जाता है। संगठन की स्थापना वर्ष 1999 में हुई थी। 250 से अधिक भारतीय टेलीविजन चैनल से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, 1 जून। तो संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा वैश्विक खाद्य के रूप में दूध के महत्व को चिन्हित करने और डेयरी क्षेत्र को प्रोत्साहित करने के लिए हर साल 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है। इसकी थीम ध्यान से सुननी है, sustainability in the dairy sector along with empowering the environment, nutrition and socio economic. यह दिन 2001 में पहली बार मनाया गया था और कई देशों ने इस आयोजन में भाग लिया था। संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन एफएओ ने 2001 में 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे के रूप में चुना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, गोवा राज्य स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, 30 मई। तो गोवा राज्य स्थापना दिवस 30 मई को मनाया जाता है। 15 अगस्त 1947 को जब भारत को स्वतंत्रता मिली तब भारतीयों ने पुर्तगालियों से अपने क्षेत्रों को सौंपने का अनुरोध किया था। हालांकि पुर्तगालियों ने इनकार कर दिया। 1961 में भारत सरकार ने ऑपरेशन विजय शुरू की और दमन और दीव, द्वीपों और गोवा को भारतीय मुख्य भूमि यानी इंडियन मेनलैंड के साथ जोड़ दिया। 30 मई 1987 को इस क्षेत्र का विभाजन हुआ और गोवा का गठन हुआ। दमन और दीव केंद्र शासित प्रदेश बने रहे। बात करें यहाँ पर गोवा की तो इसकी कैपिटल है पानाजी, सीएम है प्रमोद सावंत और गवर्नर है Bhagat Singh Koshyari additional charge. Next question देखो, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कोविड 19 अनुकंपा नियुक्ति योजना लॉन्च की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कोविड 19 अनुकंपा नियुक्ति योजना लागू की है। यह योजना सभी कर्मचारियों को कवर करेगी। विवरण के अनुसार कोविड संक्रमण से कर्मियों की मृत्यु होने पर उनके परिवार के पात्र सदस्य को उसी प्रकार के रोजगार में अनुकंपा नियुक्ति दी जाएगी जिसमें मृतक कर्मचारी योजना में निर्धारित प्रावधानों के अनुसार कार्यरत था। इस योजना से उन मृत कर्मचारियों के परिजनों को लाभ होगा जो एक वैध चिकित्सा परीक्षण आरएटी या आरटीपीसीआर परीक्षण में कोविड 19 सकारात्मक पाए गए थे और उपचार के दौरान उनकी मृत्यु हो गई या ठीक होने के बाद सकारात्मक पाए जाने के 60 दिनों के भीतर किसी बीमारी से मर गए। यह योजना 1 मार्च 2021 से प्रभावी होगी और 30 जून 2021 तक लागू रहेगी।
बात करें यहाँ पर मध्य प्रदेश की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Gandhi Sagar dam Chambal, Indira Sagar dam Narmada. National parks में आता है Kanha tiger reserve, Panna national park, Pench national park और बांधवगढ़ नेशनल पार्क। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल एडिशनल चार्ज और चीफ मिनिस्टर है Shivraj Singh Chauhan. World heritage sites में आता है बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स और सांची और Khajuraho group of monuments. Next question देखो, star gazing the players in my life नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, रवि शास्त्री। तो क्रिकेट के दिग्गज, कमेंटेटर और टीम इंडिया के सबसे सफल कोचों में से एक रवि शास्त्री ने star gazing the players in my life नामक एक किताब लिखी है। इस खबर की घोषणा प्रकाशक हार्पर कॉलिंस इंडिया ने 27 मई 2021 को रवि शास्त्री के जन्मदिन पर की थी। यह तस्वीर में देखिए, इस पुस्तक में रवि शास्त्री ने दुनिया भर से मिले लगभग 60 असाधारण प्रतिभाओं के बारे में लिखा है जिन्होंने उन्हें प्रेरित किया है। पुस्तक के सह लेखक अयाज मेमन है और इसके 2021 में जारी होने की उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने विभिन्न विकास गतिविधियों के लिए कॉर्पोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व सीएसआर के वित्त पोषण की सुविधा के लिए एक नए प्रौद्योगिकी मंच का अनावरण किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटक। तो मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने कॉर्पोरेट कंपनियों के सामाजिक सरोकार के तहत दिए जाने वाले दान में पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए सीएसआर आकांक्षा पोर्टल लॉन्च किया। कोरोना महामारी के दौरान भी निजी कंपनियों ने जो योगदान दिया वह बेमिसाल है। केवल सीएसआर के माध्यम से ही इस वर्ष प्रशासन को 175 करोड़ रुपए की धनराशि प्राप्त हुई है। आकांक्षा पोर्टल के माध्यम से अब दानदाताओं को इसकी समग्र जानकारी उपलब्ध होगी कि उनकी राशि का कैसा उपयोग किया गया है। इससे अन्य कंपनियों को दान करने की प्रेरणा मिलेगी। इसी लक्ष्य को लेकर यह पोर्टल बनाया गया है। इस पोर्टल के माध्यम से अब निजी कंपनियां दान राशि जमा कर सकती हैं। बात करें यहाँ पर कर्नाटका की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है कृष्णा राजा सागर कावेरी, तुंगभद्रा डैम तुंगभद्रा और Almatti dam Krishna. National parks में आता है Nagarhole national park, Anshi national park और बनरघटा नेशनल पार्क। कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु, गवर्नर है वाजूभाई वाला, चीफ मिनिस्टर है B S Yediyurappa. UNESCO world heritage sites में आता है हम्पी मॉन्यूमेंट्स और पत्तडकल मॉन्यूमेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, महाराज प्रगमालजी तृतीय जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे डैश के महाराजा थे। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, कच्छ। तो भूतपूर्व कच्छ राज्य के जडेजा राजवंश के शासक कच्छ के महाराज प्रगमालजी तृतीय का कोविड 19 संबंधी जटिलताओं के कारण निधन हो गया। 1936 को पृथ्वीराज जी के रूप में पैदा हुए प्रगमालजी तृतीय कच्छ के भूतपूर्व शासक महाराव मदन सिंह जी के बड़े बेटे थे। पिता की मृत्यु के बाद 17 अक्टूबर 1991 में एक समारोह में उनका महाराव के रूप में अभिषेक किया गया और नाम बदलकर प्रगमालजी तृतीय रखा गया। यह तस्वीर में देखिए, वह गुजरात के सबसे बड़े जिले कच्छ को अलग राज्य का दर्जा दिए जाने के पक्ष में थे, जिसे 2001 के भूकंप के दौरान भयंकर नुकसान हुआ था।
बात करें यहाँ पर गुजरात की, तो इसके वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है रानी की वाव, Champaner Pavagadh archaeological park. National parks में आता है Gir national park, black buck national park और मिराइन नेशनल पार्क। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, लार्जेस्ट सिटी है अहमदाबाद, गवर्नर है आचार्य देवव्रत और चीफ मिनिस्टर है विजय रूपानी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस देश की महिला ने हाल ही में माउंट एवरेस्ट की सबसे तेज चढ़ाई का रिकॉर्ड तोड़ा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, हांगकांग। तो हांगकांग स्थित पर्वतारोही तसांगिन हंग ने महज 26 घंटे से कम समय में एक महिला द्वारा दुनिया की सबसे तेज एवरेस्ट चढ़ाई का रिकॉर्ड बनाया है। यह तस्वीर में देखिए, 44 वर्षीय तसांग ने 23 मई को 25 घंटे 50 मिनट के रिकॉर्ड समय में 8848.86 मीटर माउंट एवरेस्ट को फतेह किया। इसके अलावा आर्थर मुई दुनिया की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ने वाले सबसे उम्रदराज अमेरिकी बने। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो एनआईए के डायरेक्टर जनरल का एडिशनल चार्ज कुलदीप सिंह को दिया गया है। एशियन एलीट बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड पूजा रानी ने जीता है। इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन का नाम अब Indian broadcasting and digital foundation कर दिया गया है। वर्ल्ड मिल्क डे 1 जून को मनाया जाता है। गोवा स्टेटहुड डे 30 मई को मनाया जाता है। CM Covid 19 compassionate appointment scheme Madhya Pradesh में शुरू की गई है। Star gazing the players in my life book Ravi Shastri ने लिखी है। सीएसआर फंडिंग पोर्टल कर्नाटका में लॉन्च किया गया है। महाराव प्रगमालजी तृतीय का हाल ही में निधन हो गया, वे कच्छ के महाराजा थे और माउंट एवरेस्ट को सबसे तेजी से फतेह किया है हांगकांग की तसांगिन हंग ने। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारे दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.